नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे चैनल दा एक्जाम पॉर्टल में दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं क्राउन का गाइडेंस प्रोग्राम चल रहा है आज हम मौरे काल पढ़ेंगे ठीक है यह हमारा वीडियो नूमबर तीन है अब आगे बढ़ते हैं ठीक है देखे जैसे कि आप सभी जानते हैं मौरे बंस के अपना चंदगुप्त मौरे ने किय थी चानक के और कॉटिल उसके गुरू थे उनकी मदद से उन्होंने घंणननंद को परायद कर मौरे बंस का सासन कायम किया था ठीक है अर्थ सास्त जैसे अब यह थोड़ा सा पढ़ने से पहल परायवरण कैसे लिए होते थे सारा वर्णन इसमें दिया हुए एगे की आगे देखते हैं को टिल ने राजी के साथ अंगों का बढ़न किया है ठीक है जिसमें क्या है साथ अंग में कौन कॉन से स्वामी मतलब राजा अमात मतलब मंत्री मित्र सेना कोस दूर्ग जनपर ठ कि देखिए एक और इंपोर्टेंट यह यह मुद्रा राक्षस जो पुष्टक है इसको आप याद कर लिए बिसागदत ने लिखा था इसका लिखा कभी नाम याद रखना है क्योंकि यह मुझा कर देता है इंडिका जो मेगा अस्तनी लिखा था उस वह भी एक इंपोर्टें जो है सिरलंका में हुआ था ठीक है अब देके जूना कड़े लेक इसले इंपोर्टेंट है क्योंकि जुन रुदर दामन के जुना कड़े विलेक में चंद्गुप्त मौर्य के नाम का उलेक मिलता है ठीक है और इसमें मौरय काल में निर्मित सुदार्सन जील की बजानकार मरमत बेविन कालों में हुआ है जैसे मौरे काल में ये बना मौरे काल में बना तो मौरे के आगे फिर गुप्त में इसका मरमत हुआ ठीक है तो ये मरमत इसका हुआ है तो ऐसे आगे चलते चलते ये जो जील है वो बहुत फेमस है फिर आगे भी इतिहास में आएगा ठीक है इसलिए ये जूना गड़ विलेख अब लोग याद कर लिए अब आगे बढ़ते हैं देखिए असोक का विलेख जो है वो भी इतिहास का एक महत्पुन सुरोत है तो इसके बारे में भी पड़ लेंगे ठीक है और चुकि हमारे बिह अनों यह है जो हिष्टीव वालब बारत कर चकते चने उसमें भी इंपर्टेंट एटीच है आप डिखे असोक का विलेख रमनी मिलते हैं खροष्टी मिलते हैं अर्माइक मिलते हैं ग्रीक मतलब10 होता है ट्यक है और आर्माइक जो होता है जिसने जब युनानी नी भासा आ श्मादी होता है बहुत बाम से बाइअ सदाय करोस्ती म rifi को सिश्टिम में पढ़ाथा था कि कैसे उनके नौकर ने उनके मदद की थी पढ़ने में ठीक है अब देखिए असो के सिला लेख के बारे में बताया गया है मैं जो टिक लगाया हूं उसको आप कर लिजेगा ठीक है मतलब पहला तीसरा फांचवा साथ आठ्वां ठीक है तेरा हुआ आगे बढ़ते हैं अब देखिए आगे आते हैं बिहार में तीन अस्तम हैं कौन अस्तम लेख है वो चंगुर्ण माप किजिएगा असो के ठीक है तो इसको आप लोग याद करना है इसको भी आप लोग याद कर लेएगा ठीक है अस्तम लेक टोटल संखय है साथ रामपुर्वा लॉरियन अंद्गर और लॉरियार राज यह तीनों जो है बिहार में है ठीक है यह तीनों बिहार में है तो इसलिए यह इंपॉर्टेंट है याद रखेगा ठीक है अब आगे इसमें दो चीज याद रखना है एक राजस्थान वाला एक भीहार वाला राजस्थान वाला भी इसलिए याद रखना है कि इसमें असुक के बारे में कुछ लिखा गया है ठीक है तो इसलिए उसको याद रखना है अब आगे बढ़ते हैं अब देखिए यहां पे मोर्यों की उत्पत्य पिवादित है और इसका कोई एसक्छ पये भूष्ए प्रमान नहीं मिलता है बहुत सारे बहुत गरंतुर्बाइड उनको चाथ र्यक हो जैन गरंत है और जो आधन प्रब loves क में कि आप देखिए एक चीज और राय ने टिक चंद्ध्गूप्त के मोरे के सासे कैसे चलता था ये बताये जैसे मैंने आपको बताया था कि राजा की संकलपना का विकास उत्तर बाइदिक काल हो था उस सुरू हो गया था ठीक है मौरे काल आते आते एक दम राजा की जो इस्थिती थी वह सुद्रिड हो गई थी अब देखिए चंदगुप्त मौरे के बारे दिया यह एक स्वेक्षे सासता अपने हाथों में रखे हुए ठीक है और उसके आगे जो यह सब पॉइंट जो मैंने टिक लगाया है इसक तो उससे हम बदने बताया था कि आप स्टेट का नाम जरूर याद रखिए कोई अभी लेक अगर इंपॉर्टेंट है तो उससे रिलेटेड स्टेट का नाम हम याद रखेंगे ठीक है अब देखिए असुक के नाम कहां पे कौन से अभी लेक में क्या क्या मिला है वह लिख लिखा गया है ठीक है तो इसको थोड़ा हम लोग ध्यान में रखेंगे यह वाला पॉइंट अब इधर देख लिए यह का चाना के कोटिल के बारे में है इसको थोड़ा पढ़ लीजेगा आप लोग ठीक है बिंदु सार इसको अमित्र घात भी का जाता है इसलिए इसका न सब्सक्राइब करना है इसलिए इसको ऐसे मैंने लिखा है तो इसको भी आप लोग याद कर लीजेगा अब आगे बढ़ते हैं देखिए यह सब पढ़ लेना है पॉइंट अब यहां पर एक चीज़ दिहान रखना है असो कब आया और कब तक रहा तो 732 इसापुर है यह आप याद रखेगा मतलब 20 ठीक है असो ठीक है आगे बढ़ते हैं यह वाला जो मैंने बताया था असो क्याने नाम यह याद कर लेना है एक क्वेस्चन पूछा ही था कि प्रिदरसी में जो प्रिदरसी का उलेक किस में मतलब किस अभी लेक में है ठीक है तो यह वाला थोड़ा फैक्ट याद रखेगा यह वाला जो मैंने ठीक लगाया है यह थोड़ा थोड़ा इंपोर्टेंट है इसको भी आप याद रखे देखे यह वाला क्वेस्चन पूछा था भीहार दरोगा में ठीक है असो के अभी लेको में उसे देवा नम प्रिया प्रिया प्रिदाजी कहा गया किसमें कहा गया भार्भू भार्भू अभी लेका है राजस्थान ठीक है तो इसको थोड़ा से ध्यान रखना है आगे बढ़ते हैं अब देखी यह कलिंग का यूद बहुत इंपोर्टेंट है इसके बाद जो असोग था उसका दिल बदल गय था ठीक है यह बेश्व जोपी बराबर के पहाड़ी में है ठीक है अब देखिए असोग का ध्हम जो असोग का ध्हम था मतलब यह बहुत धर्म वाला ध्हम ही था लेकिन थोड़ा सा बदला हुआ रोप था तो उसके वह कैसा था सूग का धम उसके बारे में बताया गया है तो सकूठ राज़ा रजा बना तो कुनाल बनाथ ठीक है अब देखिए दसरत राजा बना था कुछ नहीं था बस थोड़ा सा था यह भी देवनदय की उपादिकरन कि 8 particulier ता मैने बताया था याद रखना है यह किसी बंस का प्रत्मनत याद रखना है थोड़ा बहुत पढ़ना है जो मैंने टिक लगाया है उसको पढ़िए गाप ठीक है तील थैए आ महाबात इसमें बहुत अधिकारी है वह है लेकिन सब का नहीं याद करना इसमें यह वालए याद करना आपको ठीक है देखिए मैं बता देरहाँ कौन-कौन सा याद करना है आप उसी को याद कि जिएगां एवला आप तीनों याद कर लें ना ठीक है अब जाए कांट सोधन क्या था ध्रमस्तिय क्या था यह फॉईदारी था और धर्मस्तिय दिवानी था ठीक है दिवानी मतलब क्या होता है वह रूपया पैसे से रिलेटर मामला जैसे किसी का कोई जमीन हडब लिया या किसी के साथ कोई बैमानी कर लिया उसका दिवानी में होता है और फॉजदारी में क्या होता है हत्या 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 वगर का जो मामला होता है वह फॉजदारी में तो तो टोटल टीस है ठीक है कि इसको अप लोगों को ध्हाम रखना है और यह समीति के बारें बताया है तो यह कोई जरूरी नहीं है इसको नहीं भी याद रख सकते हैं कोई बात नहीं है बस अब यह सेना अगरें बताया कि यह थोड़ा से शिर्फ यह वाला पॉइंट इसको तो यह भी इंपोर्टेंट नहीं है बस ऐसे अब ध्यान लगें क्योंकि इसका कोई क्रम तो दिया हुआ है नहीं तो ऐसे पर्थाम दूते याद करने से सुमेलित भी वाला कोस्चन नहीं बन पाएगा तो इसलिए यह नहीं भी याद रहेगा कोई बात नहीं है ठीक ठीक है तो एक जगह स्थिर्यों के गुप्चरी करेगा उसको संस्था होला जाता है ठीक है महां गुप्चर विया का परधान होता था यह फुर्ष्ट वाला ठीक है आगे बढ़ते हैं कि यहां पर यह वाला पॉइंट जो मैंने टिक लगाया है संचरा मतलब जो घूंगों के गुप्चरी काम करता था इस त्रियों के दासा कैसे थी उससे मेगा स्थिनी ने क्या बताया है कि कौन-कौन सा जिसे वर्ण विवाजन कैसा था उसमें तो वह साथ वर्वों माटता है लेकिन ऐसा कुछ था नहीं वो चुकि नया था उसको उतना जानकारी नहीं था यहां के समाज के बारे में तो वह जो देखा वो लिख दिया ठीक है समाज बेसिकली वही ब्रावन चत्रिये वैसे और सुद्र में बटा हुआ था ठीक है तो इसको थोड़ा सा ध्यान रख ठीक है अब देखिए मौर के बाद कौन आए सूंगा है सुन के बाद करना ऐसा तो आना आत फिर गुपता यह करम मैंने लिखा ऐसे ध्यान रखने के लिए आप लोग भी थोड़त सा ध्यान रखेगा ठीक है असोक ने कई नगरों किया स्था अपने क्या कस्म देखिए यह सबसे इंपोर्टेंट है सीरी नगर आज बहुत फ्रेमत सहर है राजधानी भी जो मुकाजमर किया और ललित पाटन यह नेपाल में है तो इस दोनों के अस्थापना के किस ने किया था अस असोक नहीं किया था ठीक है तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा उसके बाद जो चंदगोत मौरे का जो महल था वो कहां था कुम्रार यहीं पटना में था और यह असी अस्थम वाला एक औसेश भी मिला है इसका ठीक है दिदायर गल से एक यक्षिनी की बूर्टी प्रावत की है अब दिखिए कुछ गुफा को काट करी लोग बराब मतलब जो हमारे भिक्षू थे जैसे आजीवक संपर्खदाय वगरा के बहुत सरे भिक्षू कोते थे उनको दिया था इन्होंने बनवा के तो उसका नाम हों लोग याद रखेंगा मैंने सुरू में इधर पीछे दिखाया भी था कि कौन सा गुफा कौन बनाया था यहां पे आप जो है ना यह दो पॉइंट लास्ट वाला लारिया नंदगर्ण असवक अस्तम यह वाला और यह दो पॉइंट इसको थोड़ा से ध्यान रखना है यह अधिके मौर कल कभी सिर्ट इसका राज के चिन मौर था पाली आमजिंता की भासा थी मतलब बोल्चाल की भासा थी तक् अलिपुत तीस ने कथा वस्तु की राजना की नंदगर्ण से कश्मीर की राजब परवर्तक्ति सारी यह फैक थोड़ा से ध्यान रखना है ठीक है असोग ने तक सिलाम विद्रों का दमन के लिए कुनाल को भीजा था असोग के समय बुद्ध की मूर्ति पूजा का उलेख नहीं मिलता है यह वाला पॉइंट अब ध्यान रखेगा ठीक है अब आगे बढ़ते हैं मौर्यतोर काल में कि महुर्यत्वर्कार में क्या है मुठयों तरकार में ज्यादा चीद नहीं पड़ना है उसके बाद फिर आगे जब जाइएगा तो कन बनस है इसमें कि साथ सकत हो न थो उतना कोई ने उसको टिक कर दिया है ठीक है गौतम पुरुष्ट करनी ठीक है यह सारा कुछ है चुकि अब मैं जो भी बुक यह जो आपको पीडियेप दे रहा हूं यह वीडियो जिस पर बन रहा है वो चुकि मेरा नया बुक है मैंने नया खरीद कर उसमें टिक लगा कर उसके बाद मै सर फोटो साफ नहीं आ रहा है ठीक ताफ फोटो साफ आएगा कोई भी दिक्कत नहीं है अब दिखे इसमें जो जो राजा है कोई राजा उतना इंपोर्टेंट नहीं है एक राजा इंपोर्टेंट हाल यह इसको थोड़ा से याद रखे गया कौतम पुरुष्ट करने यह वागी सब नॉर्मल सासे हैं सो इस सदेखें यहां मैंने कहा था ना सीसे कसी के जलाया था यह सीसा, सीसा कहां से लोग आ लाते थे तो यह मिसर से लाते थे आयाद करके तो अर्मी परति, अब देख आगे पठते हैं आप यह सभाप थोड़ा से दिहान रखे कि यह थोड़ा पॉइंट याद कर लिजीगा ठीक है अब मदेशिया से भारत का संपर का मतलब विदेशियों का जो अक्रमन शुरूब है ना उसके बारे कि में हम बात करें परिशियों इसको हिंदियों विका जाता है ठीक है तो इसको आप लोग ध्याद के हैंगा तो इसका सारक करम और पहले для क Relay कर ले आ करमागारी है उनका क्रम आपको याद रहेगा एक दो बार पुछाए इसलिए थ्यान रखेगा आप दिखिए यë कराजा था मिलिंद पन ठीक है वो नाक से कोईकन किया था बहुत धर्म के बारे में तो वह जो प्रस्न था और इंसर था वह एक फुस्टक में लिखा गया उसको कहा गया मिलेंद पन हो अन्ता आताifie मिलिंद प्रस्न है ठीक है तो यह वाला थोड़ा सा आप पॉइंट याद कर लिजएगा यह आप देखिए सबसे पहले लेख वाला सिका मैंने बताया था उधर कि हिंद्यों वालों नहीं जारी किया था तो यह थोड़ा सा फैक्त ध्यान रखना है ठीक है सबसे पहले सुने का सिका भारत में क चलाया था हिंद्यों वालों नहीं चलाया था तो इसको भी थोड़ा सा ध्यान रखना है ठीक है अब आगे बढ़ते हैं सब्सक्राइब यह बहुत इंपोर्टेंट है इसको थोड़ा सा पढ़िएगा ठीक है इनका साखा था त्रीन चार और इदर उदर आके बस गया थे इसी में राजा था जो बिक्रम सम्मद चलाया था यह कोईशन दरोगा में पूछा भी था और गलत भी था ठीक है क्योंकि बिक्रम सम्मद जो चलाया है उसमें अप्शन ही नहीं था उसका और इसके बाद हम पढ़ेंगे यह सबसे विख्यात सक्षा रोद्रदामन था इसका जुनागड़ा भी लेका में देखा भी है मतलब यह पढ़ा भी है अभी कि यह एक जील का निर्मान करवाया है उसमें वो उसका बढ़ना नहीं ठीक है संस्कृत का बड़ा प्रेमी था संस् यह भी एक विदेशी आकरमन कारी थे सं टॉमस जो थे वो इनके साथ भारत आये थे इसाइद हमके परचार के लिए ठीक है यह पॉइंट थोड़ा से नोटिस रखना है अब दीक है इसमें सबसे इंपोर्टेंट है कुसान इसलिए इंपोर्टेंट है क्योंकि कुसानों न अब एक संभद दिया जिसका उपयोग आज भी हमारे आज हमारे भारत सकाटवरा किया जता है ठीक है कुजील कट फिसस जो था इसका संस्थापक था ठीक है एक चीज़ आपको याद रखना है ठीक है कि कभी भी कोई भी वन्स आएगा और उसका जो राजा संस्थापक तो उस राज को जीतने में, सेना रखने में, सेना खड़ा करने में ही खर्च हो जाएगा, तो पहला बार में कोई भी सोना गसिका जारी नहीं करेगा, ऐसा मैंने बहुत बार देखा है, ठीक है, इसलिए मैं बता रहा हूँ, कुजूल कटफिसस जो था, ये भी तामबा गसिक का जारी किया था, क्यों सोना का जारी नहीं कर पाया, क्योंकि ये चुकि राजय अस्थापित कर रहा है, तो सारा इसका जो पैसा वगर था, वो सेना वगर जो खड़ा करने में, वो खर्च हो गया, इसलिए ये तामबा गसिका जाएगा, लेकिन इसके बाद जो राजा बहुत अच्छा काम करता है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अब देखिए, इसमें तामबे का सिक्का जारा किया है, कुर्यूल कटफिसस मैंने बताया यह था, बीम कटफिसस आएगा, सेकेंड नमबर पे ही, ये सोना का सिक्का जारी करेगा, ये आप थोड़ा ध्यान रखि यूज करती है, कढ़से यूज कर रहे हैं 1877 से यूज कर रहे है, है इस वह थो ईकन इस को राइधानि था एक पुरुषपुर पेसावर में था दूसरा मतुरा में ठीक है और ये कनिश कम जो महायान से कहाँ समझ सकता और बहुत हमका संपोस्विदा चौथी वह बहुत संगती जो है कनिश के काल में ही थी यह सारा पुस्तक है इसका थोड़ा नाम आप लोग ध्यान रखिए गाटि जो भी स्टुडेंट सीरियस है अगर अच्छे से पढ़ेंगे तो उनका पका अच्छा नंबर आने वाला है आप लोग थोड़ा सा मेहनत कीजिए थोड़ा सा टाइम तो लग रहा है इसमें लेकिन मैं भी अपना टाइम निकाल के इसको कर रहा हूं कि फीजकल से आने के ब अब हम लोग आई थोड़ा गुप्त समराज को देख लेते हैं देखिए कुप्त समराज कुछ नहीं था ठीक है जब मौर्य समराज पतन हुआ था मतलब मोहरे समराज के खंडाव पर बहुत सार रहा रजा आये और बहुत सारे वन्स अपना साइसन कइँ किया ठीक है उसके द्यान रखेंगे चंद गुप्त मोरे पर्थां कि इसमें एक राजा था इंपोर्टेंट यह थोड़ा से थान रखेंगे क्यों मैं बताता हूं कि विभ्त संब्ध यह चलाएगा आगे बढ़ते हैं देखिए बताता हूं आपको गुप्त संब्ध चलाएगा और यह है कि गुप्त समच चलाएगा तो चंद गुप्त पर्थम ने गुप्त समच रहे यही कोस्टन आया था भी प्यससी और वो गलत था ठीक है गलत भी था कोस्टन अब देखिए संब्ध गुप्त सब्से परतापी राजा था इस पंस का ठीक है क्योंकि इसने बहुत से राज पसेती है मैंने बताये था कि इस असुख से फेस इसने अपने ल αποसरे लिख रहा है थीक है मैं त्यक्रास इसको द्हान नहीं रिखना है CRY ॅँठ्यार आप इसको एक बात फोलई पढ़ लेना कि जैसे थ्थोड़ा सा थोड़ा बहुत दिमाग में रहे हैं कि आप देखिए आगे बढ़ते हैं बीना बजाते हैं इसका वो मिला था सिक्का तो आप समय जी गया होंगे कि हो सकता है कि संगीत कर सोकीन रहा हूं कि आप देखिए आर्यावद का नौग राजा के जिता तीग विजय के कार किया और सब जो बन पर्देश मतलब जंगल के जंगल में जो जिन राजाओं का अच्छे तो पढ़ता था उन सभी को जीत कर उनको परचारा के सिवक बनाया है ठीक है असकंद गूप्त का भीत्री अब लेकिए असकंद गूप्त इसी गूप्त मस का एक राजा है जिससे पता चलत है कि असकंद गूप्त भीत्री अब लेक्स पता चलता है कि समद्गूप्त ने बिजय से निर्वत हो का समेग किया था यह कोईस्टन पूछा भी था ठीक है अधिक है अधिक एरन अब लेकिन समय बतने का नाम दिया गया है यह सब जो पॉइंट मैंने ठीक लगा है यह सब थोड़ा साब पढ़ लिना से लंका किराजा में वाजन था समंद्गूप से एक मंदिर बनवान की अनुमाती मानता है और समद्गूप्त उसको देदेता है ठीक है अब देखिए वहाँ जो सिक्कात मिलता था जो गुप्त काल में उच्छे परकारता था यह लिखा हुए गड़ूर असुमें एक धन और दर ब्यागहन था परसु और वीना समरन बीना सारन अब देखिए संद्गूप्त समंद्गूप्त ने और समें पराक्रम के ठीक है यह थोड़ा कंडर भूक राजा था तो इसका बद कर दिया चंद्गूप्त दीते ने और उसके बाद उसने फिस्ट अगया स्थापना की ठीक है अधिए चंद्गूप्त देते जो है उसको भी क्रमादी तभी कहा जाता है और इसके काल में गुप्त सम्राज बहु जो देखिए का जब आप कुत्व मिनार जाएगा तो वहां कैंपस में एक लोहा का अस्तम लगा हुआ है वही है यह अस्तम चंद्गूप्त देवाला और उसकी खासियत है कि उसमें आज तक जंग नहीं लगा है मतलब यानि कहने का अधिया है कि उस समय की भी जो टेक्नलो लिएगा मैंने ठीक लगाया है कि किसको याद रखना पेठ मतलब ग्राम सुम या ग्राम एकाई को कहा जाता था यह आप याद रखिए ग्राम सबह ठीक है आगे बढ़ते हैं का हां गुप्तकल में समाज क्षाथ था धर्म क्षाथ यह साप थोड़ा सा पढ़िए गाटीक है समाज तससा इसके और किसी बीचीज को पढ़ा कीजिये समाज बगर रहा तो उसको कंपेर कीजिए कि उत्तरवाइदिकाल का समाज कैसा था सिंदु सब बेता का समाज कैसा था उसके बाद जो हमारा धार्मिक जीवन था वह कैसा था यह दोनों को कंपेर कीजिए आपस में दोनों को कनेक्ट होंगी अब देखिए इसमें कुछ पता दिकारी है उसका आप लोग याद करें जो मैंने याद करने वाला था वो मैंने टिक लगा दिया है ठीक है अब आगे बढ़ते हैं देखिए बैपार वानीजी के इस्तिति क्या थी इससे पता चलता है तो इसको आप पढ़ लिजेगा कौर बेवस था जो टेक्स वर्गर सिस्टम था वो कैसा था कैसे कौन किसको टेक्स लेता था था वो यहां पर दिया गया है ठीक है देखिए राजा को भूमी उत्पाजन से प्रा बहुमी संग्रह करने वाले प्रादी का धुर्वा दिवकरन कहा जाता था यह एक प्रकर का अधिकारी होता था वह भूमी करका संग्रह करता था ठीक है यह बंदरगाह इंपोर्टेंट है अब याद रखेगा पूर्वी भारत पतती भी बहुत हुआ तो उसके बारे में थ इसको याद कर लेना ठीक है कौन कुसा कौन जो जैसे बरा मेर ने पंच सी धांत का लिखी तो आरे भटने कौन सा लिखा यह सारा थोड़ा ध्यान रखना है इस ठीक है अब आगे बढ़ते हैं हिए कि अ थैड़ कि अब यह भास करनें तीन गलंतんな की सब patients कर से चुड़ा रेलेटलसप में है इसलिए किसमें भार इसमें है इसंदुअ है इसमें भास ऐब भास करने तो यह वուए तो थुदध धियान तक है इसका तेनों का नाम याद करना ही यह पौइंट याद करना है याध्या़ने करना है और यह जो मंदीर है ना इसको थोड़ा सë पूछेकर नइन क्योंकि स्नुप्रस मैं कहां पर किसराज में या किस जगा सा है खीके और यह वाला जो दिया यह सब भी ह्तोबद्वाइब दीजिए का आजन्ता की चित्रकारी इसमें जो गूफा एक कहां से कहा तक पुफा गूफ्त काल से है और बाकी जो गूफा है वह राष्ट कूट से कैसे समन्दी थे या और भी मतलब जो निवाघु फाएंज वो किसे समा को है की बूद्र जो है यह सोध्रा से भीख समांग रहे हैं उसका भी उस्कारा आज में चीत्र में नीवार इस में पतनी तोई रहुल को जो उनका पुद्र था उसको महादमां पुद्ध को दानुद्ध को दान मैं यहीं थीख़ाये जाné सी consists लुद रही हैario साहिट इसमें थोड़ा सामपढ़ें गुप्त करने साहिट क्योंकि जरूरी है देखे उसमें कौन-कौन-कौन-सी पुष्ट के रचना ही इसका थोड़ा करना भी याद रखेंगे अब देखें यह वाला जो है यह सबसे इंपोर्टेंट है देखें मैं बताता हूं कौन-कौ लिखा यह थोड़ा सा ध्यान रखना है यह सब जो भी लेखा का है न यह थोड़ा याद देखें मेरे स्कॉटिकम मिट्ट का घड़ा होता है एक बार को एसन पूछा था कब भीहार स्सी ग्रेजुएट लेवल में 2014 में जो को वेकेंशी आया था उसमें पूछा था कि मिट क्या है और मेरा गलत हो गया था ठीक है मिटी का घड़ा इसका अर्थ होता है अब चलिए समाप्त हो गया यह गुप्तकाल इसमें आपको लोगों काम क्या करना है पहला नमबर इसमें क्राउन पढ़ना है यह क्राउन को पूरा दो बार पढ़ना है ठीक है जो भी यह दो त यह जो चैप्टर है इसमों तीनों उसको भी सब्सक्राइब लगा लेना है ठीक है और जिन जिन का कल एंटीपिसी का एक्जाम है या जो भी बच्चों का एक्जाम है उनको बेस्ट अप्लक दोस्तों ऐसे हमारे वीडियो बने रही है और आप लोग जी जान से मेहनत कीजिए मुझे पका भी स्वास है कि आपका रिजल्ट पका होगा एक वीडियो में जरूर लाओंगा जिसमें जीन बच्चों का 75 या 70 पर बार बार नमबर आके अटक जा रहा है या इससे नहीं बढ़ पा रहा है या 75 प्लस नहीं बढ़ पा रहा है उसके लिए मैं special वीडियो है इससे बढ़ ही नहीं रहा है इसको तो उसको कैसे आप 85 ले जाएगा यह मैं आपको एक वीडियो में बताओंगा ठीक है अभी यह जो ट्रिक वगर है थोड़ा सा हम बाद में डिसकॉस करेंगे लेकिन जल्द ही मैं वीडियो बना देंगा हो सकता है कल भी बना दो या प कोई फायदा नहीं है ठीक है इसलिए हम लोगो स्मार्ट पढ़ा ही करना है जो भी मैंने टिक लगवाए सारा टिक लगए जो मैंने बता है कि इसको याद करना है आप उसको याद करें क्वेस्टन कहीं से भी बाहर नहीं जाएगा ठीक है चले दोस्तों बहुत रात हो गया है धन्यवाद जैहिंद कल यह आपको वीडियो कल लाइब मिल जाएगा एक बात मैं कहना भूल गया कि प्लीज आप लोग हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए आगे भी हम और भी उपयोगी वीडियो लाएंगे मैं कोसिस करूंगा कि लूसेंट का भी वीडियो म मिलता है आगे भी हम प्रेदित होंगे ऐसे वीडियो लाते रहने के लिए धन्यवाद जैहिंद कि भी नवी कि अएंगे लाएंगे खाट जया लग वीडियोड बूसे जखवा कि भी हमें कि